हलो एव्रिवन मैं हूँ आपका दोस निशान्त और ग्यान सफारी में आपका स्वागत है लिटिल रेड बुक और सेलिंग एक ऐसी किताब है जो सेलिंग में लगे करोडों लोगों के लिए एक मील का पत्थर सावित हुई है आज हम लोग इसी बुक से सेलिंग के कुछ important points को जानेंगे नमबर एक, कुछ भी सेल करने से पहले आप अपने आप से पूँचें कि आखिर customer book product या service आप से ही क्यों ले आप से लेने में उसे ऐसा क्या benefit है जो उसे दूसरी किसी भी जगे से नहीं मिलेगा नमबर दो, जिस तरह हर काम करने का एक सही तरीका होता है उसी तरह सेलिंग का भी एक तरीका है लाइक, ट्रस्ट, बाइंग, रिलेशन्शिप ओथर का मानना है कि अगर लोग आपको लाइक करें, आप पर ट्रस्ट करें तभी वो आपका product या service लेंग है नमबर तीन, आप जब भी किसी को कोई product sale करना या अपनी service देना चाहते हैं तो आप पहले उस customer को अपना दोस्ट बनाने की कोशिश करें उसके साथ किसी भी तरह से कोई link निकालें, कोई common बात जो कि आप दोनों में ही हो, जिससे बहे आप पर trust कर सके नमबर चार, दुनिया में सबसे tough काम लोगों को हसाना माना जाता है शायद इसलिए author का भी माना है, कि अगर आप लोगों को हसा सकते हैं, तो आप उन्हें अपनी service या product खरीदने के लिए convince भी कर सकते हैं नमबर पाँच, अपनी sale बढ़ाने के लिए अपने product में या service में creativity लाएं, कुछ unique हो जो आपको और लोगों से अलग करें, जिस कारण से आप market को dominate कर पाएं नमबर 6, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी तारीफ करने या अपने आपको superior दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ते author मानते हैं, कि अगर आप लोगों के सामने खुद की तारीफ कर रहे हैं, तो ये बड़ बोलापन कहलाएगा लेकिन अगर कोई और आपकी तारीफ करे, तो ये proof होता है कि आप में सच में कुछ quality है कि लोग आपको like करते हैं नमबर 7, author कहते हैं कि अगर आप life में success होना चाहते हो, तो आज और अभी से दूसरों की personal और professional life की problems में अपना time बरबाद करना बंद करते हैं क्योंकि आप जितना कम time और की life में देंगे, उतना ही जादा time आप अपनी success को पाने के लिए दे पाएंगे नमबर 8, author लोगों के failure का सबसे बड़ा कारण उनका अपने आपको explore नहीं कर पाना मानते हैं चाहें वह नई technology से हो या update information से और last point सबसे important point है, number 9 Sailing में ये important नहीं है कि आप कितने लोगों को जानते हो, जितना की कितने लोग आपको जानते हैं important है Thanks for watching this video, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे like and share जरू करें हमारे channel को subscribe करें और bell icon को जरूर पैस कर दें, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आपको तुरंत notify हो सके Thank you